पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों के लिए जाना जाता है और जब से कश्मीर से धारा 370 हटी है भारत और पाकिस्तान के बीच लगातार तनाव जैसे हालात हैं पाकिस्तान की ओर से हमले की आशंका भी जताई जा रही है ऐसे में भारत की पाकिस्तान के हर कदम पर कड़ी के बीच भार्ती नोसेना के कुछ युद्ध पोर्ट और युद्धक विबान अगले कुछ दिनों तक उत्री अरब सागर में अगरिम पंक्ती में तैनात रखे गए हैं ऐसा इसलिए किया गया है ताकि भार्ती नोसेना इस खास और रन्नीती रूप से मैं तुपूर्ट समुदरी इलाके में पाकिस्तान के चल रहे बड़े नोसेनिक अभ्यास पर पैनी नजर रखी जा सके दर असल पाकिस्तान अपनी युद्धक शमता का आकलन करने के लिए उत्तरी अरब सागर में युद्ध अभ्यास कर रहा है इस दोरान पाकिस्तान अगल के लिए भी तैयार है वो पाकिस्तान के उपर भरोसा करने की गल्ती नहीं कर सकती खास ऐसे हालात में जब जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाये जाने के बाद से ही पाकिस्तान की सेना और आतंक वादियों की ओर से हमले का खत्रा बढ़ गया है भारत हर मोर्ची पर तैयार र के मामले में 137 देशों की सूची में भारत जहां चोथे सान पर काबिज है वही पाकिस्तान का नंबर 15 है बात अगर दोनों देशों की नौसेना की बीच की जाए तो कुछ ऐसी स्थिती बनती है भारतिय सर्विलांस एरक्राफ्ट और पंडुबियां पाक नौसेना की हर हर हरकत पर पैनी नजर बनाए हुए है अब पाकिस्तान चाहे जो हरकत करे हिंदुस्तान उसके लिए हर दम तयार है इस खबर पर आप भी अपनी राय रखिए साथी वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए और आपकी अपने चैनल हेडलाइनस इंडिया को भी सब्सक्रा झाल